बानवे बारह भर्ती में यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है और वीडियो थोड़ा सा यहाँ पर अपलोड करने में देरी हुई और आप सभी को इंतज़ार करना पड़ा, उसके लिए आप सभी से क्षमा प्रार्थी हैं। और सबसे पहले आज जितने भी भाइयों का, जिन भी बहनों का गोरखपुर में जनता दर्शन कार्यक्रम में सहयोग रहा आप सभी का, आप सभी ने बहुत ही धैर्यपूर्वक सूझबूझ के साथ बहुत ही सराहनीय प्रयास आप सभी के द्वारा आज किया गया है और आप सभी का प्रयास सफल भी होता हुआ दिखाई दे रहा है। पहले दो, दो बहनें गई थी जहां पर मुख्यमंत्री जी के द्वारा ये बोला गया कि कोर्ट केस के जो प्रकरण उसके बाद आप सभी को साथ में ही नियुक्ति पत्र बटेंगे। उसके बाद फिर दोबारा से पांच बहनें जाने का प्रयास करती हैं, लेकिन उनको प्रशासन के द्वारा रोक लिया जाता है। उसके बाद फिर आप देखेंगे मुख्यमंत्री जी जब चले जाते हैं वहाँ से, उनका कुछ दूसरा कार्यक्रम होता है। उसके बाद फिर आप देखेंगे कुछ बहनें फिर से प्रयास करती हैं कि गोरखनाथ मंदिर के जो महंत जी हैं, जो मुख्य पुजारी जी हैं, उनसे मिल करके उनसे अपनी समस्या को बताया जाए। तो उसके बाद दो बहनें वहाँ पर जाती हैं, उनसे मुलाकात करती हैं और पूरी बात समझने के बाद महंत जी के द्वारा मामले को संज्ञान में लिया गया और आप ये समझ लीजिए कि उनके द्वारा निर्देश दिया गया है, यानी आप समझ लीजिए कि मुख्यमंत्री जी का निर्देश है एक तरह से। इसके बाद उनके द्वारा सचिव सर को से बात की गई और जो कुछ भी कोर्ट वाला मैटर है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि फोर्टीन अप्रैल की एक टेंटाटिवली डेट लगी हुई है कंप्यूटर जनरेटेड, वो डेट फाइनल नहीं है, लिस्टेड कर, लिस्टेड करवाना पड़ता है उस दिन के लिए या फिर उससे पहले भी सुनवाई करवाई जा सकती है। तो वहाँ पर यह बताया गया कि चौदह तारीख को डेट लगी है, क्योंकि आप देखेंगे कि चुनाव की अधिसूचना की डेट भी आ गई है, तेरह अप्रैल से चुनाव की अधिसूचना और तेरह अप्रैल से निकाय चुनाव की जो आचार संहिता है वो लागू हो जाएगी। ऐसे तो उप ऐसे तो ये निकाय चुनाव है, ज्वाइनिंग लेटर वैसे भी बांटे जा सकते हैं, लेकिन समारोह मुख्यमंत्री जी नहीं कर पाएंगे, आचार संहिता का उल्लंघन होगा। तो महंत जी के द्वारा, माननीय महंत जी के द्वारा, महंत जी का भी बहुत बहुत सभी बहनों की तरफ से बहुत बहुत आभार, धन्यवाद है कि आपने सभी मान सभी बहनों की जो मानसिक पीड़ा, जिस मानसिक पीड़ा से बहनें गुजर रही हैं, उसको आपने समझा और त्वरित उस पर संज्ञान लेते हुए आपने प्रमुख सचिव, आपने सचिव सर से बात की। तो आगे महंत जी के द्वारा यही बोला गया कि जितनी जल्दी हो सके आप कोर्ट वाला मैटर फाइनल करवाइए और उसके बाद जो है नियुक्ति पत्र वितरण करवाइए। अब आगे उसमें क्या जानकारी वो बताने से पहले थोड़ा सा आप कुछ चीज़ें आप और जान लीजिए, क्योंकि उसको लेकर के काफ़ी ज़्यादा मुझे भी थोड़ा सा कन्फ्यूजन हुआ था कि उसमें एक्चुअली हुआ क्या था। सत्रह फरवरी को जो सुनवाई हुई थी उसमें यही मैटर था कि इनका जो प्रमाण पत्र है, जो बहनें गई थी सुप्रीम कोर्ट में, कि उनका जो प्रमाण पत्र है ई डब्ल्यू एस का, वो जिस डेट का चाहिए था उस डेट का नहीं है। लेकिन फिर आप देखेंगे उसके बाद जो टू सेवेंटी सेवन सीटें हैं ई डब्ल्यू एस की, उस पर बहस हुई, उसको लेकर के वो मामला उठाया गया कि टू सेवेंटी सेवन सीटें ई डब्ल्यू एस की है, जिन सीटों को कैरी फॉरवर्ड किया गया है, जिन सीटों को अनारक्षित में जोड़ा गया है, कैरी फॉरवर्ड नहीं अनारक्षित में जोड़ा गया है, ये सीटें हमारी ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की हैं। इस प्रकार से वहाँ पर ये आर्गूमेंट लगाया गया और पैरवी में थोड़ी सी कमी रह गई थी। माननीय आयोग के तरफ से जो केस लड़ रहे थे सरकारी अधिवक्ता महोदय, या जो अधिवक्ता महोदय बहस कर रहे थे UPSSSC आयोग की तरफ से, और वहाँ पर यह भी बताया गया था कि ये नियुक्ति पत्र बंटने वाला है, क्योंकि आप देखेंगे नियुक्ति पत्र की डेट घोषित हो गई थी। तो उसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से त्वरित उसमें आदेश या त्वरित उसमें याची पक्ष को राहत देते हुए 277 सीटों को होल्ड करने के लिए बोला गया था कि इन पर नियुक्ति पत्र न बांटा जाए, क्योंकि ये सीटें ओपन जो ट्रांसफर की गई ओपन कैटेगरी में, तो उन्हीं सीटों को लेकर के वो होल्ड हो गया था। लेकिन उसमें आयोग को या फिर शासन को किसी को ये इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं था कि इस प्रकार का कोर्ट ऑर्डर आने वाला है। मुख्यमंत्री जी ने डेट दे दी थी 21 फरवरी को नियुक्ति पत्र वितरण के लिए, पूरी तैयारी हो चुकी थी, सब पूरा कार्यक्रम शेड्यूल हो गया था। और उसमें आप ऐसा ना सोचें कि दोपहर के बाद नियुक्ति पत्र वितरण की डेट क्यों दी गई थी, ऐसा बिल्कुल भी आवश्यक नहीं है। पहले भी हमने देखा है कुछ भर्तियों में नियुक्ति पत्र वितरण दोपहर के बाद भी होते हैं, दोपहर के समय भी होते हैं। जैसा कार्यक्रम होता है मुख्यमंत्री जी का, उसी हिसाब से वो नियुक्ति पत्र वितरण की डेट और समय वो बताते हैं, उसी हिसाब से वो शेड्यूल किया जाता है। अब आगे देखिए आप, कोर्ट में जो मामला लिस्टेड करवाना है सुप्रीम कोर्ट में, जो याची हैं वो भी चाहते हैं कि मैटर जल्द फाइनल हो जाए, लेकिन सुनवाई तभी होगी जब आयोग की तरफ से जवाब लगा दिया जाएगा। सुनवाई तो ऐसे भी हो जाएगी, लेकिन उसका कुछ डिसीजन आ नहीं पाएगा माननीय सर्वोच्च न्यायालय से। तो सुनवाई तभी हो पाएगी जब आयोग की तरफ से जवाब हलफनामा लगा दिया जाएगा कि 277 सीटों सीटें किस प्रकार से किस नियमावली के तहत जोड़ी गई हैं, उसका विस्तृत हलफनामा लगाना होगा। जो नियमावली है उत्तर प्रदेश सरकार की 2020 की पूरी नियमावली और जो कुछ भी उसमें और माननीय आयोग की तरफ से उसमें हलफनामा के रूप में लगाया जाना होगा, विस्तृत हलफनामा वो लगाया जाएगा। उसी के आधार पर 277 सीटों पर जो होल्ड है वो होल्ड हट सकेगा। और यहाँ पर देखिए, किसी भी बहन का नियुक्ति पत्र न रुके, हम लोग शुरू से इसी के लिए प्रयास कर रहे हैं। ये तो आज केवल ये था ना कि बिल्कुल अगर मुख्यमंत्री जी नहीं मानेंगे, उस अवस्था में ये था कि हम लोग ये भी कोशिश करेंगे कि श्रीमान जी जितने लोगों को नियुक्ति पत्र वितरण हो सकता है उतने ही लोगों को नियुक्ति पत्र वितरण करा दीजिए, ताकि समारोह हो जाए पहले, उसके बाद आगे फिर जब सुनवाई होगी सुप्रीम कोर्ट में तो बस सुनवाई होनी थी, जिस दिन सुनवाई हो जाए उसी के बाद फिर 277 बहनों को भी नियुक्ति पत्र मिल जाता। बाकी कोई नहीं चाहता था कि यहाँ पर किसी भी बहन का नियुक्ति पत्र रुके। आप लोग बिल्कुल परेशान मत हुआ करिए, जितनी भी 277 बहन है, आप सभी भी, सभी 8831 बहनें एक परिवार का हिस्सा है, सिलेक्टेड बहन है सभी, तो सभी का नियुक्ति पत्र, किसी का नियुक्ति पत्र न रुके, सभी को नियुक्ति पत्र मिलना चाहिए। अब यहाँ पर देखिए आप सभी, कार्यालय मुख्य निर्वाचन अधिकारी उत्तर प्रदेश, भारत निर्वाचन आयोग द्वारा ये कार्यक्रम आ गई है निकाय चुनाव के लिए। 13 अप्रैल को आचार संहिता लग जाएगी और 15 तारीख तक ये चुनाव चलना है, मतलब लगभग एक महीना मान करके चलें कि लगभग एक महीना जो है नियुक्ति पत्र वितरण समारोह कार्यक्रम नहीं कराए जा सकेंगे और कई चरणों में चुनाव होंगे। यानी कुल मिलाकर के 13 अप्रैल से पहले पहले सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में होना आवश्यक है और सुनवाई जिस दिन होगी उसी दिन मैटर डिसाइड होने की पूरी उम्मीद है, या हो जाना है उसी दिन मैटर डिसाइड, क्योंकि ऑलरेडी सिंगल बेंच का आदेश है माननीय सर्वोच्च न्यायालय के पास। ऑलरेडी जो है नियमावली जो कुछ भी जवाब लगाएंगे माननीय आयोग की तरफ से उसी के आधार पर होल्ड हटना है, बाकी और कोई मैटर नहीं है। तो एक डेट में ही आपका जो केस है वो फाइनल हो जाना है ईडब्ल्यूएस वाला।
अब यहाँ पर देखिए जानकारी क्या प्राप्त हो रही है और सब कुछ ऐसा ही हो, मैं ईश्वर से ही प्रार्थना कर रहा हूँ कि जो कुछ भी आपको मैं चीज़ें बताने वाला हूँ, क्योंकि आपसे ज़्यादा उम्मीदें हमारी जुड़ जाती हैं और हमें माननीय आयोग के ऊपर, सचिव सर के ऊपर, अवनीश सक्सेना सर, श्री अवनीश सक्सेना सर के ऊपर बहुत भरोसा है और इसी तरह से मुख्यमंत्री जी के ऊपर भी भरोसा है कि जैसे ही कोर्ट वाला मैटर डिसाइड हो जाएगा तुरंत आप सभी की नियुक्ति पत्र वितरण की जो डेट है वो दे दी जाएगी एक से दो दिन के अंदर, और सभी सात हज़ार एक सौ नवासी बहनों को नियुक्ति पत्र एक साथ मिलेंगे। किसी भी बहन का नियुक्ति पत्र होल्ड नहीं होगा। हमें पूर्ण विश्वास है कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय से जो 277 सीटों पर होल्ड लगी वो होल्ड हट जाएगा, रोक हट जाएगा। तो यहाँ पर जानकारी ये मिल रही है कि अभी जो ये सप्ताह चल रहा है आपका, ये सप्ताह छोड़ दीजिए, आने वाले सप्ताह में, आने वाला सप्ताह यानी आपका दो तारीख से स्टार्ट होगा, दो अप्रैल से स्टार्ट होगा। इसमें भी आप देखेंगे चार तक छुट्टियाँ हैं, तो चार तक तो सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी नहीं। इसके जो आगे डेट है पाँच या छः, इसी में किसी भी एक डेट को माननीय सुप्रीम कोर्ट में केस पर सुनवाई कराने के लिए मामले को लिस्टेड करवाया जा सकता है या करवा दिया जाएगा माननीय आयोग की तरफ से। या फिर अगर ये डेट बहुत अगर आगे बढ़ा तो यहाँ पर देखेंगे आठ को भी कोर्ट खुला रहेगा, इसके बाद फिर दस, ग्यारह, बारह, तेरह, फिर ये कोर्ट के वर्किंग डे है। तो जो ज़्यादा संभावना है पाँच या छः में या फिर आठ तारीख में। सात को यहाँ पर देखिए छुट्टी दिखा रहा है कोर्ट में, ये सात अप्रैल को आपका गुड फ्राइडे है आपका। और जिस भी डेट में सुनवाई की डेट लगवाई जाएगी आयोग की तरफ से अपने अधिवक्ता महोदय के माध्यम से, उसी के पहले पहले आयोग की तरफ से, माननीय आयोग की तरफ से अपना विस्तृत हलफनामा जवाब भी लगा दिया जाएगा। अब यहाँ पर देखिए कोई भी डेट कहीं से नहीं पता चलती है, ये तो माननीय आयोग के ऊपर है कि किस डेट को मामला लिस्टेड करवा लेते हैं, क्योंकि हम सभी को पूर्ण विश्वास है जिस प्रकार से महंत जी ने बात करी है सचिव सर से, और सचिव सर ने भी आश्वासन दिया है कि नहीं हम पूरा प्रयास करेंगे और आने वाले वीक में यानी नेक्स्ट वीक के लिए, और जिस दिन डेट लगेगी सुप्रीम कोर्ट में, जिस दिन सुनवाई हो जाएगी, आप समझ लीजिए उसी के बाद शायद जो है एक से दो दिन का समय लगे, क्योंकि तैयारी पहले से पूरी हो चुकी है, सब कुछ वैसे ही रहेगा जैसे है पहले का। केवल और केवल जिस दिन नियुक्ति पत्र वितरण समारोह होना होगा उस दिन केवल स्टाफ की ड्यूटी और कुछ अन्य तैयारियां करनी होती है, केवल उतनी ही तैयारी करने के लिए एक दिन का भी समय पर्याप्त है। यानी कि तेरह तारीख से पहले पहले आप सभी को नियुक्ति पत्र वितरण होने की पूरी उम्मीद है। लेकिन यहाँ पर जब तक सब कुछ हो नहीं जाता है तब तक हमें कुछ भी मान करके नहीं चलना है, आगे भी हम सभी को प्रयास करना है। जैसे आज प्रयास किया गया इसी तरह से आगे भी जो बहनें आज नहीं साथ सब सहयोग दे पाई, कुछ नज़दीकी बहनें भी साथ नहीं दे पाई, तो आप सभी से निवेदन है कि अगली बार के लिए आप सभी जरूर कोशिश करिएगा। आवश्यक नहीं कि जनता दर्शन कार्यक्रम का ही इंतजार करें हम, उसके पहले भी हम एक बार फिर से गोरखपुर में गोरखनाथ मंदिर में जा कर के महंत जी से फिर से मुलाकात कर लेंगे या फिर आयोग के सचिव सर से मिल लेंगे, ठीक है। यानी चीज़ें बिल्कुल यहाँ पर स्पष्ट होती रहे कि हाँ कार्रवाई चल रही है, कोशिश चल रही है।
तो ये हमारा विनम्र निवेदन है आप सभी से। ये जानकारी देने का केवल इतना मतलब है कि बिल्कुल हम प्रयास करना ना छोड़ दें, केवल बस इतना मतलब है कि आप आपने जो आप आप सभी ने जो आज प्रयास किया है वो प्रयास आपका बेकार नहीं गया है। और इसी तरह से अगर हम आगे भी लगातार प्रयास करते रह जाएंगे तो निश्चित रूप से पूर्ण विश्वास हमें है कि आचार संहिता से पहले पहले आप सभी को नियुक्ति पत्र वितरण हो जाना है। इसके लिए हमें आयोग के सचिव सर से और गोरखनाथ मंदिर जी के मुख्य पुजारी महंत जी से हमें बीच बीच में पुनः मिलते रहना है, कुछ बहनों के द्वारा पुनः मुलाकात उनसे करते रहना है। और इस बीच में अगर मुख्यमंत्री जी से अगर मुलाकात संभव हो पाए प्रत्यक्ष अगर, तो उनसे भी मिल करके अपनी बात रखने का फिर से प्रयास करना है। क्योंकि हम सभी जानते हैं कि अगर यहाँ पर आचार संहिता से पहले समारोह नहीं हो पाया नियुक्ति पत्र वितरण का, उसके बाद फिर अगर कोर्ट केस से अगर मैटर फाइनल हो भी जाता है तो कहीं ना कहीं हम सभी जानते हैं कि फिर निकाय चुनाव समाप्त होने के पश्चात ही समारोह हो पाएंगे। इसलिए हम सभी को अभी भी लगातार सभी बहनों को मिलकर के यहाँ पर लगातार हम सभी को निरंतर प्रयास आगे भी करते रहना है, जब तक कि सब कुछ फाइनल ना हो जाए, यानी केस को लिस्टेड करवाने दिया जाए, अब माननीय आयोग की तरफ से अपना विस्तृत हलफनामा दाखिल न कर दिया जाए, तब तक हमें बिल्कुल मान करके कुछ भी नहीं चलना है। ये हमारा आप सभी से विनम्र हाथ जोड़ करके निवेदन है, क्योंकि आप सभी से ज़्यादा उम्मीदें हमारी जुड़ जाती हैं और उम्मीदें टूटने पर कितना दुख होता है आप सभी जानते हैं। इसलिए हमें यहाँ पर कुछ भी मान करके नहीं चलना है, बस अपना प्रयास निरंतर हर दिन करते रहना है। जब भी मौका मिले, जिस, जिस जब भी अवसर प्राप्त हो, आयोग के सचिव सर से, महंत जी से, मुख्यमंत्री जी से, इनसे ज़रूर मिलते रहना है बीच बीच में। बाकी आगे के जैसे ही कोई भी और जानकारी प्राप्त होगी, बिल्कुल कन्फर्म में सही जानकारी प्राप्त होगी, हम आपको समय समय पर उसकी अपडेट देते रहेंगे। धन्यवाद।